टोप रिपोर्टर में आपको स्वागत है इस बार केबल टीवी पर 26 जनवरी को आयोजित होने वाली गण तंत्र दिवस की परेड को दर्शक नहीं देख पाएंगे केबल ओपरेटर्स के एक प्रमुक संगठन ने 26 जनवरी को सुबह के वक्त हर्ताल पर डाने का फैसला किया है यह हर्ताल ट्राई द्वारा एक फर्वरी से लागू होने वाले नए निल्मों के संबंद में है पूरे देश में 26 जनवरी को सुबह 7 बजे से लेकर के दोपहर 12 बजे तक केबल टीवी का प्रसारन बंद रहेगा मुरादाबाद में मंगलवार को आयोजित हुई इस बैठक में फैसला लिया गया है जिसके तहट कहा गया कि ट्राई ने केबल ओपरेटर्स की कई मांगों को पूरा नहीं किया है इस बारे में कई बार प्रदान मंतरी कार्याले सूचना प्रसारन मंत्राले को अवगत कराया गया है लेकिन फिर भी उन्हें राहत नहीं मिली है हिंद केबल ओपरेटर वेल फेयर फाउंडेशन के अध्याक्ष धर्मेंद्र कुमार ने कहा कि संगठन की कुछ प्रमुख मांगे हैं जिनके उपर अभी तक सुनवाई नहीं हो पाई है इन मांगों में 15% लोकल केबल ओपरेटर की शेयरिंग सही नहीं है कुछ लोग प्रियों चैनलों के रेटादी प्रमुख है इसके अलावा नेटवर्क कैपेसिटी फीस से टॉप बॉक्स पोर्टबिलेटी भी प्रमुख मुद्दा है अगर आप हें वीडियो पसंद आया थो शेयर जरूर करे और लाइक करना ना भूले